हेलो एवरीवन, मैं हेमा, मेरी इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे Akal badi ya bhains की स्टोरी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। आफती के शहर में एक पहलवान भी रहता था। एक दिन वह आफती से बोला, तुम भले ही अक्ल में बड़े हो लेकिन ताकत तो मुझमें अधिक है। तो वो जो पहलवान होता है वो बोलता है कि तुम्हारी अक्ल बड़ी है लेकिन जो ताकत है वो मुझ में ज़्यादा है। तो आइए आगे क्या होता है फिर। अच्छा, पर यह तो बताओ तुम्हारे अंदर कितनी ताकत है, ये बोलता है आफती, है ना, पहलवान से। फिर पहलवान बोलता है, मैं 5 क्विंटल की चट्टान को सिर्फ एक हाथों से उठाकर आसमान में उछाल सकता हूँ। तो बाद में देखिए ये क्या बोलता है आफती, अच्छा आओ मेरे साथ, देखते हैं कौन अधिक ताकतवर है। तो आफती जो है उसको चैलेंज करता है पहलवान को, है ना। फिर क्या होता है, आफती पहलवान को शहर की चार दीवारी के पास ले गया और बोला, जरा इस रुमाल को दीवार के पार फेंक कर दिखाओ। तो ये जो रुमाल है इसको तुम दीवार के पार जो है वो फेंक कर दिखाओ, है ना। ऐसे पहलवान को बोलता है आफती। यह भी कोई बड़ी बात है, ये बोलता है पहलवान, क्या ये बहुत बड़ी बात है। फिर पहलवान ने रुमाल को उठाकर पूरी ताकत लगाकर जोर से फेंका। जो पहलवान होता है वो दीवार की उस पार पूरी ताकत लगाकर रुमाल को फेंकता है। देखिए आगे क्या होता है फिर। लेकिन रुमाल वही गिर पड़ा। आफती ठहाका मारकर हंस पड़ा। जो आफती है वो हंस पड़ा और, है ना, अब मेरी ताकत देखो, आफती ने कहा, अब तुम मेरी ताकत देख लो। आफती ने एक छोटा सा पत्थर उठाया, रुमाल में उसको बांधा और दीवार के पार फेंक दिया। तो इस तरह जो है आफती ने अपनी ताकत दिखाई बुद्धि से। तो इसमें हमें क्या देखिए, ये जो पहलवान है फिर ये हार जाता है। तो इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमारी शक्ति से भी ज़्यादा युक्ति और बुद्धि बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। तो हमें सोच विचार के पूरे काम करने चाहिए, है ना। तो हो गई ये हमारी स्टोरी कंप्लीट। आपको ये स्टोरी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। So do subscribe our channel. Thank you so much for watching me.